गाइज, आज के इस वीडियो में हम Magix upi plugin का एक फुल डेमो देखेंगे। एंड ये जो plugin है इसके थ्रू आप अपने wordpress वेबसाइट पे या अपने WooCommerce store पे upi के थ्रू payments रिसीव कर सकते हैं। एंड ये जो plugin है इसका बेस्ट फीचर है कि आपको यहाँ पे पर ट्रांजैक्शन कोई फीस नहीं पे करना, unlimited payments आप रिसीव कर सकते हैं। एंड जो भी payment आप रिसीव करोगे वो इंस्टेंटली आपके बैंक अकाउंट पे सेटल हो जाएगा। And for the purpose of the demo आप यहाँ पे देख सकते हो मैंने एक, अ, डेमो स्टोर, WooCommerce store मैंने यहाँ पे सेटअप किया है, कुछ प्रोडक्ट्स मैंने यहाँ पे ऐड किया है। तो हम अब इसमें जो plugin है उसे इंस्टॉल करेंगे, plugin को सेटअप करेंगे, कुछ प्रोडक्ट्स कार्ट पे ऐड करेंगे एंड उसके बाद चेकआउट पे देखेंगे कि कैसे upi के थ्रू payment इसमें कस्टमर कर सकता है। ठीक है, so let's come to the dashboard. ये डैशबोर्ड है एंड यहाँ पे if we go to plugins and installed plugins, यहाँ पे आप देख सकते हो फिलहाल सिर्फ WooCommerce एक plugin है जो इंस्टॉल्ड है। ठीक है, इसके अलावा यहाँ पे और कोई payment gateway plugin installed नहीं है। तो जो plugin है वो आपको सबसे पहले डाउनलोड करना पड़ेगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे लिंक है जिसके through you can sign up. Sign up करने के बाद कुछ इस टाइप से आपको एक डैशबोर्ड आएगा। इस डैशबोर्ड पे यहाँ पे देख सकते हो upi payment gateway आपको दिख रहा है। यहाँ पे एक्सेस के साइड में जो व्यू डॉक्स है इसमें आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि आपको एक डाउनलोड का ऑप्शन आ रहा है। तो इसमें जब आप क्लिक करोगे तो plugin का जो जिप फाइल है वो आप डाउनलोड कर सकते हो। ठीक है, एंड बाकी जो इसका जो एपीआई है उसका डॉक्यूमेंटेशन भी है यहाँ पे। इनकेस अगर आप एक डेवलपर हो एंड आप अपने हिसाब से plugin को कस्टमाइज करना चाहते हो तो वो भी आप कर सकते हो, राइट। तो मैंने यहाँ पे जो plugin है उसे ऑलरेडी डाउनलोड कर रखा है जिप फाइल। तो मैं क्या करूँगा, इस plugin को अब मैं, आ, जो, आ, WooCommerce है उसमें मैं इसको सेटअप करूँगा। तो इसके लिए, आ, डैशबोर्ड में मैं अभी फ़िलहाल plugins, इंस्टॉल्ड plugins में हूँ। यहाँ ऊपर ऑप्शन है plugins के साइड में ऐड न्यू, तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद, अ, यहाँ पे अपलोड plugin का ऑप्शन है, यहाँ पे क्लिक करना है। चूज फाइल का ऑप्शन है, यहाँ पे plugin इन जिप फॉर्मेट, तो जिप फॉर्मेट में मैंने ऑलरेडी डाउनलोड कर रखा है। सो मैं अब इस plugin को सिलेक्ट कर लूँगा। यहाँ पे Magix upi gateway है, इसको मैं यहाँ से सिलेक्ट कर लूँगा and then install now and activate plugin. ये थोड़ा टाइम लग सकता है। हाँ, ये यहाँ पे क्या है, इंस्टॉल हो गया, राइट। अब इसको चलाने के लिए हमें एपीआई की चाहिए रहेगा। तो एपीआई की कहाँ से मिलेगा, यहाँ जो आपका गेट एपीआई की का लिंक है इसके थ्रू आप कर सकते हो। बट सिंस मैंने ऑलरेडी यहाँ पे लॉगिन कर रखा है डैशबोर्ड पे, तो मैं यहाँ से एपीआई कीज उठा लूँगा। तो मैं आपको दिखा देता हूँ plugin में आप ये सेटिंग कहाँ से करना है। तो plugin इंस्टॉल करने के बाद WooCommerce, नीचे आपको आना है सेटिंग्स पे।
एंड यहाँ पे payments में आना है, since it's a payment gateway plugin, it should be enabled. फिलहाल आप देख सकते हो इट इज़ एनेबल्ड। एंड यहाँ पे ये जो मैनेज का ऑप्शन है यहाँ पे आपको क्लिक करना है एंड यहाँ पे जो एपीआई की है वो एपीआई की आपको डालना है। तो मैंने ऑलरेडी यहाँ पे एपीआई की सेट कर रखा था, लेकिन अगर आप फर्स्ट टाइम इसे कर रहे हो तो ये जो आपका डैशबोर्ड है यहाँ पे प्रोफाइल में आपको क्लिक करना है। यहाँ पे आपको अकाउंट आईडी एंड टोकन मिल जाएगा, तो वही अकाउंट आईडी एंड टोकन आपको यहाँ पे सेट करना है इसको चलाने के लिए, राइट। तो अब हम इसको मैं क्लोज कर देता हूँ। सो, हम आ गए अपने स्टोर पे। फिलहाल के लिए देख सकते हो कोई भी प्रोडक्ट कार्ट पे एडेड नहीं है। तो मैं अब इसमें आ, कुछ प्रोडक्ट्स ऐड करूँगा। लेट्स से इसे ऐड कर लेते हैं। ये कुछ प्रोडक्ट्स मैंने कार्ट पे ऐड कर लिया एंड उसके बाद आई गो टू चेकआउट। ये हम आ गए चेकआउट पे एंड यहाँ पे देख सकते हो plugin मुझे दिखा रहा है Magix UPI payment gateway, PhonePe, जी पे, paytm एंड भीम से payment हो सकता है, right. So what I am going to do, I am going to click on place order. तो जैसे ही मैं प्लेस ऑर्डर पे क्लिक करता हूँ तो ये चेकआउट मेरा जनरेट हो गया, राइट। 7177 का अमाउंट है, जो payment आईडी है एंड प्लस जो क्यूआर कोड है वो यहाँ पे आ गया। कस्टमर को इसे स्कैन करना है, अमाउंट वगैरह सब कुछ ऑटोमेटिकली फिल हो जाएगा। बस पिन डाल के कस्टमर को पे करना है एंड दैट्स इट, उनका payment हो जाएगा and accordingly the order would get updated, right. So this was a quick demo of the Magix UPI plugin. तो अगर आपका कोई WooCommerce store है या आपका कोई wordpress वेबसाइट है, उसमें अगर आप upi के थ्रू payment रिसीव करना चाहते हैं then you can try this plugin. Video के डिस्क्रिप्शन पे लिंक है जिसके through you can sign up on Magix console, you can download the plugin and use the API keys to integrate it on your site. बाकी वीडियो से रिलेटेड अगर कोई डाउट या क्वेरी है please post it in the comment section. Video अगर अच्छा लगा guys please give it a like. अगर आप चैनल पे नए हो तो subscribe. And that will be all for this video. I will see you in the next one. So तब तक के लिए stay safe, take care, bye bye.